हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel cricket pod में। तो इस वीडियो में जो हम मैच कवर करेंगे womensnationsleague का फुटबॉल मैच कवर करेंगे और ये फुटबॉल का मैच खेला जाएगा आइसलैंड वुमेन और जर्मनी वुमेन के बीच में। तो दोनों टीम में से आज के मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर हम डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और ये टॉपिक भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी और किन ग्यारह प्लेयर्स को आज के मैच में लेकर चलना है और उन्हीं ग्यारह में से किसको कैप्टन और किसको वाइस कैप्टन देना है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसी वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दी जाएंगी, आप वीडियो को ध्यान से देखना। और हाँ दोस्त, आज के मैच में इन दोनों टीम की तरफ से ऐसे प्लेयर्स भी हैं जिनका सिलेक्शन ही काफ़ी लेस है और रिकॉर्ड वाइज वो प्लेयर काफ़ी शानदार है। अब उन प्लेयर्स को किस रणनीति के अनुसार हमें अपनी ग्रांड लीग की और स्मॉल लीग की टीम में लेकर चलना, वो सारी रणनीति मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। आप वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट देखना, बीच में इसकी बिल्कुल मत करना, ओके। तो दोस्त, अब हम सबसे पहले इन दोनों टीम की ग्रुप स्टैंडिंग पर नजर डालते हैं। तो इन दोनों टीम को ग्रुप सी में रखा गया है और ग्रुप सी में जर्मनी वुमेन की पोजीशन सेकंड है और आइसलैंड वुमेन की पोजीशन थर्ड है। तो दोनों टीम की जो पोजीशन उसमें कुछ खास डिफरेंस तो नहीं है, लेकिन जर्मनी ने इस ग्रुप में तीन मैच खेले हैं, तीन में से दो मैच में इस टीम ने जीत का हाँ मतलब सामना किया है और एक मैच में लॉस का सामना किया है। अटैकिंग वाइज ये टीम नौ गोल कर चुकी है, डिफेंस वाइज तीन गोल कंसीड भी कर चुकी है। तो तीन मैच में अगर कोई टीम नौ गोल स्कोर करे तो अटैकिंग परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा शानदार है, मतलब हर मैच में कम से कम तीन और कभी कभी तो एक हल्की टीम के सामने ज़्यादा गोल भी कर देती है। और डिफेंस वाइज इस टीम ने तीन मैच में सिर्फ तीन ही गोल कंसीड किए, मतलब ऑन एन एवरेज पर मैच में एक गोल कंसीड करती है, वो भी अपने लेवल की अपने बैटर अपने से कहीं बेहतर टीम के सामने, वरना गोल तक कंसीड नहीं करती और मैच को विन कर लेती है। अब हम बात करें आइसलैंड के बारे में, तो इस लीग में इस टीम ने तीन मैच खेले हैं, एक ही मैच में जीत हासिल की, बल्कि दो मैच इस टीम ने लॉस भी किए हैं। अटैक वाइज सिर्फ इस टीम का एक गोल आया है, डिफेंस वाइज ये टीम पांच गोल कंसीड कर चुकी है। तो फिलहाल टाइम पर इस टीम का परफॉर्मेंस ना ही अटैक वाइज अच्छा देखने को मिला है और ना ही ये टीम डिफेंस से कुछ बेटर कर पाई है। तो दोस्त, ग्रुप का अनुसार जर्मनी की टीम इस मैच में एक फेवरेट टीम है और आज के मैच में जर्मनी की टीम वैसे भी फेवरेट टीम है। क्यों? क्योंकि जर्मनी फीफा वर्ल्ड रैंकिंग में अगर देखें तो वुमेन्स टीम तो सिक्स नंबर की टीम है और हम आइसलैंड की बात करें तो फीफा रैंक में ये चौदह नंबर की टीम है। तो दोनों टीम का मतलब जो रैंक है उसमें भी डिफरेंस है, तो रैंक काफ़ी ज़्यादा मैटर करती है। तो मुझे लगता है कि जर्मनी इस मैच को आराम से विन कर जाएगी, तो इसीलिए मैं इस टीम को आज के मैच में एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। तो दोस्त, अब बात आती है कि अब इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या हो सकता है। देखो, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं जो पिछला मैच इन दोनों टीम के बीच में आज से एक सप्ताह पहले हुआ था ना, उस मैच को जर्मनी ने तीन गोल करके इस टीम के सामने जीत लिया था। और आज थोड़ा सा ये फायदा रहेगा, आइसलैंड अपना होम ग्राउंड में खेलेगी और जर्मनी आज के मैच में एक अवे टीम रहेगी। तो मुझे लगता है कि जर्मनी अधिक नहीं कर पाएगी इस मैच में गोल, लेकिन दो गोल तो करेगी और आइसलैंड शायद एक गोल कर जाए। तो इसलिए मेरा इस मैच की स्कोर लाइन प्रेडिक्शन है वन टू या मैच जीरो टू भी हो सकता है, ये चीज़ याद रहे, ओके। तो दोस्त, आज के मैच में भी हमें सात चार का कॉम्बिनेशन यूज करना है, सात प्लेयर हमें जर्मनी की तरफ से लेना है और चार प्लेयर हमें आइसलैंड की तरफ से लेना है। वो कौन कौन से प्लेयर्स हैं वो आपको दोनों टीम की पॉसिबल लाइनअप और प्लेयर का स्टेट्स के अनुसार हर एक चीज़ आपको कंप्लीट दी जाएगी। ओके, तो चलिए सबसे पहले हम आइसलैंड वुमेन की पॉसिबल लाइनअप और प्लेयर का स्टैट्स पर नजर डालते हैं। और हाँ दोस्त, अगर आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी प्रकार की वीडियो इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और साथ ही में बेल आइकन को ऑन करना ताकि आपके पास नेक्स्ट मैच की वीडियो की नोटिफिकेशन भी आ जाए। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक भी कर देना। और इस मैच की जो फाइनल समोरली की टीम रहेगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक है इसी वीडियो का टॉप के कॉमेंट में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना। ओके, तो चलिए अब हम प्लेयर स्टैट्स पर नजर डालते हैं। तो दोस्त आइसलैंड वुमेन की पॉसिबल लाइनअप आज के मैच में आपको कुछ इस प्रकार देखने को मिलेगी। ये टीम 4-3-3 के फॉर्मेशन से प्लेइंग 11 में खेलती है। हर एक प्लेयर का स्टेट्स मैंने यहाँ पर मेंशन किया कि कौन से प्लेयर ने टीम के लिए कितना मैच खेले हैं, कितना मैच में वो स्टार्ट कर चुका है और कौन सा प्लेयर है जो हर मैच में नब्बे मिनट खेलता है और गोल भी करता है, असिस्ट भी करता है। तो ये सारी चीज़ मैं यहाँ पर मैंशन की। अगर आपको नहीं दिख रही तो आप जूम आउट कर सकते हो स्क्रीन को। ओके, अब हम बात करें सबसे पहले गोल कीपिंग सेक्शन में। देखो गोलकीपर आज के मैच में हमें आइसलैंड का ही लेना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये टीम काफ़ी ज़्यादा वीक है, तो इस टीम का हम गोलकीपर लेंगे एज कंपेयर टू जर्मनी, ये टीम वीक है। ओके, अब हम बात करें इस टीम के डिफेंस के बारे में, तो यहाँ पर अर्ना डोटिर और यहाँ पर हैदर डोटिर दोनों आपको as a left right full back देखने को मिलेंगे। अब हम बात करें दो सेंटर बैक इस टीम के लिए देखने को मिलेंगे, तो मेरे हिसाब से आइसलैंड की तरफ से अगर किसी एक डिफेंडर को लेना तो आप अपनी टीम में इस टीम का जो कैप्टन है ना, मतलब इस टीम के जो कैप्टन है इन्हीं को ले सकते हो, क्योंकि हेडर वाइज थोड़ी सी अच्छी है और ये हेडर में गोल कर देती है। अगर इस टीम को ज़्यादा कॉर्नर या अटैक करेगी तो मिल सकता है इसको चांस, वरना चांस आर वेरी लेस कि डिफेंडर आज के मैच में गोल कर पाए। ओके, तो मेरा सजेशन तो यही रहेगा दोस्त, आप इनको ड्रॉप भी कर सकते हो। ओके, अब हम बात करें दो बल्कि तीन सेंटर मिडफील्डर रहेंगे यहाँ से मागना डोटिर। देखो डोटिर नाम से बहुत ज़्यादा प्लेयर्स हैं, तो आप कंफ्यूज बिल्कुल मत होना जब आप टीम को क्रिएट करो। ओके, फिर यहाँ से लिया कोरोलिना है और इस टीम की तरफ से एंटन डोटिर है। तो यहाँ पर आपको इनमें से तो अपनी टीम में लियो कोरोलिना डोटिर जो कि इस टीम की तरफ से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर फिलहाल के टाइम पर गोल में भी असिस्ट में भी कंट्रीब्यूशन रहा है और अधिकतर ये अस्सी नब्बे मिनट टीम के लिए खेलती भी है। ओके, तो मेरी सेकंड चॉइस इस टीम की तरफ से ये रहने वाली है। अब हम बात करें फॉरवर्ड सेक्शन में, तो यहाँ से अल्बर्ट डोटिंग डोटिर और यहाँ पर एरिक्स डोटिर और यहाँ से जैसन। देखो जैसन को मैं अपनी टीम में जरूर ट्राई करूँ क्योंकि इस टीम के लिए फुल 90 मिनट भी खेलती है, पिछला मैच में इसका भी गोल आया था, तो तीसरी चॉइस मेरी ये रहेगी। और यहाँ से एरिक्स डोटिर को भी टीम में ट्राई कर सकते हो। एक प्लेयर इसकी जगह पर यहाँ से डैनी बरियान डोटिर भी खेल सकती है। तो दोस्त डोटिर नाम से बहुत ज़्यादा प्लेयर्स हैं, तो आप कंफ्यूज बिल्कुल मत होना, आप लाइनअप के हिसाब से प्लेयर्स को सेलेक्ट करना। ओके, तो दोस्त यही लाइनअप रही तो मैं इस टीम का पहला गोलकीपर लूँगा, प्लस मैं इस टीम का जैसन लेकर चलूँगा और यहाँ से लियो कोरोलिना लेकर चलूँगा। ये दो तो ये तीन प्लेयर तो कन्फर्म है। चौथा प्लेयर या तो मैं अपनी टीम में एरिक्स डोटिर को लेकर चलूँगा या अपनी टीम में अल्बर्ट डोटिर को लेकर चलूँगा। ओके, बाकी आप हर एक प्लेयर का यहाँ पर स्टेट्स को भी रीड आउट कर सकते हो। एग्जाम्पल मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर कोरोलिना लिया जिसने इस टीम के लिए पाँच मैच खेले, छः मैच खेले, पाँच मैच में स्टार्ट कर चुकी है और हर मैच में जब भी खेली ये टीम के लिए अस्सी नब्बे मिनट खेले, चार गोल और एक असिस्ट भी निकाल चुकी है। तो थोड़ी सी बात यह है कि दोस्त आज के मैच में जर्मनी के सामने क्या टीम गोल कर पाएगी, अगर गोल नहीं कर पाई तो ये ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे, तो इसलिए हम उन्हीं प्लेयर्स को लेकर चलें, अगर गोल नहीं भी करेंगे तब भी ये पॉइंट दे जाएंगे और गोल असिस्ट का भी इन्हीं का ज़्यादा चांसेस रहेगा। ओके, बाकी हर एक प्लेयर का स्टेट्स आपके सामने है, आप इनका सबका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो दोस्त अब हम बात करते हैं जो सेकेंड टीम है जर्मनी वुमेन, उस टीम की पॉसिबल लाइनअप क्या है और प्लेयर का स्टैट्स क्या है, तो चलिए नजर डालते हैं। जर्मनी वुमेन की पॉसिबल लाइनअप आज के मैच में आपको कुछ इस प्रकार देखने मिलेगी। ये टीम फोर थ्री थ्री के फॉर्मेशन से खेलेगी और अगर यही लाइनअप रही तो किस किस प्लेयर को लेकर चलना वो भी बताऊंगा, लेकिन आप यहाँ पर भी देख सकते हो कि कौन से प्लेयर ने टीम के लिए अब तक कितना अच्छा परफॉर्मेंस किया है। तो पहले हम लाइनअप को समझेंगे। बार बेर्जर इस टीम के लिए गोल कीपिंग सेक्शन देखने मिलेगी, तो हम इनके इनके गोल कीपर नहीं लेंगे क्योंकि ये टीम काफ़ी ज़्यादा मजबूत टीम है। ओके, अब हम बात करें इस टीम के डिफेंस सेक्शन से, तो यहाँ से गैविन और यहाँ से लिंडर दोनों फुल बैक रहेंगे और एक बेटर टीम जो रहती है उसके दोनों फुल बैक को आप अपनी टीम में लेकर मतलब लेकर चलना चाहिए। ओके, अब हम बात करें यहाँ से हैंड्रिक और यहाँ से हैजन रिंग, दोनों इस टीम के लिए सेंटर बैक खेलेंगे, तो मेरे हिसाब से इनका पासेस से अच्छा खासा पॉइंट आ सकता है, लेकिन मैं अपनी टीम में जो एक प्लेयर्स लेकर चलूँगा यहाँ से हैने मतलब हैजरिंग है, तो इनको लेकर जरूर चलूँगा क्योंकि तीन डिफेंडर हमें चाहिए, तो इस टीम की तरफ से ये तीन डिफेंडर तो होने चाहिए। अगर क्लीन शीट मेंशन करने आते तो आप यहाँ से हैंड्रिक को रख सकते हो। ओके, अब हम बात करें जो सेंट्रल मिडफील्डर यहाँ से ओबेडॉर्फ और यहाँ से फ्रेगेंग और यहाँ से सारा डेवरिच। सारा डेवरिच इस टीम की तरफ से मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर क्योंकि ये डिफेंसिव वर्क भी अच्छा खासा कर लेती है, गोल असिस्ट का भी चांसेस बहुत ज़्यादा बनाए रखती है, तो मेरे हिसाब से तो आप इनको लेकर चलना। इसने इस टीम के लिए एक गोल और चार असिस्ट अभी तक किए हैं। ओके, अब हम बात करें जो फॉरवर्ड में रहेंगे, यहाँ सारा हुत है, हाँ सवेंजा हुत, हाँ सवेंजा हुत और यहाँ से लियो शकुलर और यहाँ से बोहेल। तो दोस्त ये तीनों फॉरवर्ड इस टीम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं और आज के मैच में इन तीनों का गोल आ सकता है। तो दोस्त इसीलिए मैं आपकी टीम में इन तीनों को रखना पसंद करूंगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है और सेक्युलर तो इस टीम की तरफ से मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर, मतलब सबसे ज़्यादा गोल इसी ने किए, नौ में नौ दस मैच में इसने पंद्रह सोलह गोल करे हैं। ओके, बाकी यहाँ पर ये वो प्लेयर्स हैं जिनको हम आज के मैच में अपनी टीम सॉरी अपनी टीम में लेकर चलेंगे। ओके, तो ये आठ में से आपको सात लेना है, तो मैंने सात इनको लिया है। ओके, तो इन सात को लेकर चलो। बाकी हर एक प्लेयर का स्टेट्स को आप देख सकते हो। लियो जिसने इस टीम के लिए नौ मैच खेले, नौ में से सात मैच में स्टार्ट कर चुके, जब भी खेली है टीम के लिए, जब भी स्टार्ट किया हर मैच में नब्बे मिनट खेली है और पंद्रह गोल और तीन असिस्ट निकाल चुकी है, तो काफ़ी ज़्यादा अटैकिंग खेलती है। ओके, बाकी हर एक प्लेयर्स का आप इसी तरह स्क्रीनशॉट ले सकते हो। यहाँ पर जो फ्री गैंग है इनका भी रिकॉर्ड अच्छा खासा रहा है, इसने छः मैच में पाँच गोल एक असिस्ट निकाला है, तो आप इन्हें चाहे ट्राई कर सकते हो। पिछला मैच में आइसलैंड के सामने कुछ अच्छा नहीं कर पाई, इसलिए मैं आपको सजेशन नहीं दे रहा, लेकिन कर सकती है बेटर क्योंकि जो पोजीशन है वो काफ़ी डिफेंसिव है, लेकिन कई बार बहुत अटैकिंग खेलते हैं, लॉन्ग शॉट काफ़ी अच्छा रहता है किस कोई कोई प्लेयर का, तो यहाँ से फ्रेगैंग इसलिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बाकी हर एक प्लेयर का स्टेट्स आपके सामने, आप उनका सबका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो दोस्त हमने दोनों टीम की तरफ से ऑलमोस्ट सात चार का कॉम्बिनेशन तैयार किया है और ग्यारह प्लेयर्स को हमने अपनी टीम में सेलेक्ट किया। अब इन्हीं ग्यारह में से किसको कैप्टन देना, किसको वाइस कैप्टन देना और इस मैच में हमारी टीम क्या रहेगी, तो चलिए अब हम टीम पर ही नजर डालते हैं। और हाँ, वीडियो पसंद आए नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर देना। ओके, तो चलिए टीम पर नजर डालते हैं। वुमेन्स नेशन फुटबॉल लीग की जो टीम है अभी के लिए मैं ये बना के चला हूँ। कैप्टनसी की बात की जाए तो मेरी टीम में जो कैप्टन रहेगी आज के मैच में वो लियो रहेगी, क्योंकि इस टीम की तरफ से अभी तक की टॉप हाईएस्ट गोल टेकर। अगर दोनों टीम को हम कंपेयर करें प्लेयर वाइज भी तब भी ये हाईएस्ट गोल टेकर। ओके, इनको रखा है मैंने टीम का कैप्टन। अब वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो यहाँ से बोहेल एक बेटर ऑप्शन है आज के मैच में, इन्हें भी वाइस कैप्टन बना सकते हो या अपनी टीम में सारा डेवरिज अगर खेलती है तो भैया इनको भी हम टीम में रख सकते हो। ओके, क्योंकि खेलेगी नब्बे मिनट भी खेलेगी। यहाँ से सवेंजा होत है इस टीम के लिए काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस अब तक कर चुके, तो आप इन्हें भी रख सकते हो। मैंने फ्री बंच को अभी के लिए ड्रॉप किया है, लेकिन लाइनअप आने के बाद शायद उनको ले भी लूँ, वो देखना पड़ेगा कि दूसरी टीम की पोस्ट लाइनअप कैसी है, अटैकिंग है या डिफेंसिव है, उसके हिसाब से अगर अटैकिंग रही तो उसका मतलब है कि ये इस टीम के पास काफ़ी ज़्यादा रहेंगे गोल आने का चांस है, अगर डिफेंसिव रही तब उनको ड्रॉ ही रहने देंगे। ओके, तो अभी के लिए ये टीम है। जैसे ही कुछ चेंजेस होंगे लाइनअप आने के बाद इस मैच की फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक टॉप के कमेंट में है, वीडियो का डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, याद रहे आइसलैंड के जितने भी अटैकर, जितने भी प्लेयर हमने लिए हैं आज के मैच में, किसी को भी कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाना, नहीं बनाना तो नहीं बनाना। ओके, क्योंकि इनका गोल असिस्ट आने का चांस आर वेरी लेस. अगर गोल आएगा भी तो कुछ अनएक्सपेक्टेड प्लेयर का आएगा, तो इसलिए हम सेफ गए हैं और सेफ जो बेस्ट हैं उन्हीं को लेकर चले हैं। तो कुछ भी चेंजेस होंगे तो अपडेट कर देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय।